तो हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है इस चैनल की मेरी फर्स्ट वीडियो के अंदर। तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम शुरू करने वाले हैं एक न्यू सीरीज़ का एक्सप्लेनेशन जिसका नाम होने वाला है the gangster boss is against sixteen, और अपन लोग इसको Gangster Boss कहेंगे। तो अब बिना टाइम वेस्ट कर रहे आप लोग इसका फर्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। सो एपिसोड के स्टार्टिंग में अपन को दिखाया जाता है एक बड़ी सी बिल्डिंग को जिसके अंदर गाने बज रहे होते हैं और फिर यहाँ पे एक ऑफिस जैसी जगह रहती है जहाँ पर एक बंदा बैठा हो रहता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है ये बंदा अपने बारे में बताता है, बोलता है मेरा नाम वांग Tianxia है, जब मैं तीन साल का था तब से मैं एक गैंग में शामिल हो गया और 20 साल की कड़ी मेहनत के बाद मैंने सी सिटी के अंडरवर्ल्ड को एकजुट कर लिया। और फिर तभी यहाँ पे किसी बंदे की एंट्री होती है जो कि बोलता है ब्रदर Tianxia हमारे हम जाने के लिए तैयार हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है Tianxia उठ के तैयार हो जाता है जाने के लिए और कह रहा होता है अब मुझे अब मुझे अंडरवर्ल्ड के सबसे यंगेस्ट गॉडफादर के रूप में जाना जाता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जैसे ही वो थोड़ा अपने रूम से एंटर करते हैं तो बहुत सारे बंदे खड़े हुए रहते हैं जो कि उसको बॉस बोलते हुए ग्रीट करते हैं। और फिर इसके बाद हमें एक जगह को दिखाया जाता है जहाँ पे ये लोग आए हुए रहते हैं और जो Tianxia है वो बोल रहा होता है क्या तुम वही लाए हो जो मैंने मांगा था। दिखाते हैं वो बंदा बैग खोल के दिखाता है और बोलता है ये बीस किलोग्राम का एकदम टॉप क्वालिटी वाला माल है। और वो बंदा आगे बोलता है ब्रदर Tianxia क्या आप पैसे लाए हो। और फिर तभी दिखाते हैं जो Tianxia है वो चुटकी बजाते हुए अपने पीछे खड़े बंदे से बोलता है माल को चेक करो। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो बंदा अपना हाथ निकालता है तो हमें पता चलता है उसका हाथ नकली है और उसके हाथ में एक ब्लेड रहता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो अपने चाकू का इस्तेमाल करते हुए माल को चेक करता है और बॉस से बोलता है बॉस ये तो एकदम प्योर लग रहा है। दिखाते हैं Tianxia कहता है हम उनके प्रोडक्ट से इतने फेमिलर नहीं है इसलिए इसे टेस्ट सब्जेक्ट के पास ले जाओ। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है उनका टेस्ट सब्जेक्ट एक छोटा सा बच्चा होता है जो कि रो रहा होता है और आसपास खड़े लोग कह रहे होते हैं और वो एक बच्चे को इस सब में शामिल कर रहा है, वो तो पक्का सी सिटी के अंडरवर्ल्ड को एकजुट करने वाले पर्सन के रूप में अपनी रेपुटेशन पर खड़ा उतरा है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो उस बच्चे को पिला देते हैं बोतल के अंदर भर के दूध की तरह। और फिर इसके बाद हमें दिखाता है वो बच्चा जैसे पीता है और फिर उसे तो मज़ा आ जाता है, वो थम्सअप करके बोलता है एकदम अच्छा। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं Tianxia भी उसे पी रहा होता है और पीने के बाद तो उसको भी मज़े आ जाते हैं। वो बोलता है इस इंपोर्ट किए गए मिल्क पाउडर के टेस्ट ने तो मोम की याद दिला दी। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जो Tianxia है वो बोलता है मैं माल से बहुत खुश हुआ, चलो साथ मिलकर काम करते हैं। दिखाते हैं वो बंदा बोलता है Tianxia खुश है तो वाकई में। और फिर वो आगे बोलता है क्या हम अगली बार कहीं और बिल्कुल सिंपल तरीके से मिल सकते हैं, इस तरीके से मिलना ऐसा लगता है कि जैसे हम किसी ड्रग्स की तस्करी कर रहे हों। दिखाते हैं Tianxia हंसते हुए कहता है मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, मुझे इस तरीके की आदत हो गई है। दिखाते हैं एक बंदा Tianxia से बोलता है भाई Tianxia हम प्रोडक्शन फीस लेने के बजाय मिल्क पाउडर क्यों बेच रहे हैं। Tianxia बोलता है तुमको तो कुछ भी नहीं पता, बच्चे इस देश का फ्यूचर है, उन्हें शामिल करने वाले बिजनेस को टारगेट करना काफ़ी आसान है और उनसे पैसे कमाया जा सकता है आसानी से। दिखाते हैं वो बंदा बोलता है लेकिन हम गैंगस्टर हैं। दिखाते हैं Tianxia उससे बोलता है एक गैंग में कोई फ्यूचर नहीं है और मैं हमारे भाइयों को एकदम सही बिजनेस करने के लिए गाइड करने की प्लानिंग बना रहा हूँ। और फिर यहाँ पे हमें दिखाते हैं कोई Tianxia को एकदम से शूट कर देता है, वो बंदा काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है और बोलता है ब्रदर Tianxia। और फिर वो अपने सारे बंदों से बोलता है यहाँ पर एक स्नाइपर है, भाई Tianxia को प्रोटेक्ट करो। दिखाते हैं सारे बंदे घर निकाल लेते हैं और घेरा बना के खड़े हो जाते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो बंदा त्यांगशान को आवाज़ दे रहा होता है भाई त्यांगशान। और तभी दिखाते जो त्यांगशान है वो कहता है हमारे भाइयों का ख्याल रखना। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो बंदा ज़ोर से चिल्लाते हुए त्यांगशा का नाम लेता है और यहाँ पर उसके साथ डेथ हो जाती है। और फिर यहाँ से सीन शिफ्ट होता है, हमें एक स्कूल के बच्चे को दिखाया जाता है जिसके अंदर त्यांगशान की आत्मा आ गई होगी, ये कह सकते हो अपन। अब ये त्यांगशान है। और फिर इसके बाद हम दिखाते हैं जो त्यांगशान है वो सोच रहा होता है ये बिल्कुल मौत की तरह लग रहा है, यहाँ बहुत अंधेरा है और ठंडा है और ये इसमें ये इसमें किस तरह के सुसु। और फिर तभी यहाँ पे हमें दिखाते हैं त्यांशिया अपनी आंखें खोलता है और कह रहा होता है क्या मैं मरा नहीं। और फिर तभी यहाँ पे हमें दिखाते हैं उसके सामने एक बच्चा खड़ा रहता है जो कि उससे कहता है चेन जियोंग मेरी सुसु का स्वाद कैसा है। यहाँ पे एक और बंदा रहता है जो कि कहता है ऐसा लगता है कि चेन जियोंग को झक्का धक्का लगा है। और फिर तीसरा बंदा रहता है वो बोलता है ये तो सिर्फ अपने ऊपर लोगों को इतनी आसानी से सुसु करने देता है, हंसते हुए उसका मजाक उड़ाता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो अपना त्यांगशांग है वो खड़ा हो रहा होता है और दोनों चमचों में से एक बंदा एक चमचा कहता है अरे देखो वो खड़ा हो रहा है, और दूसरा कहता है अरे क्या तुम हमारे बॉस से और ज़्यादा चाहते हो। और फिर तभी यहाँ पे हमें दिखाया जाता है जो त्यांगशांग है वो उनके बॉस का पकड़ लेता है, जिसकी वजह से उनका बॉस चिल्ला रहा होता है और उसकी हालत खराब हो जाती है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं त्यांगशान उसे कहता है क्या तुम अपने कबाड़ को एकदम सही सलामत नहीं चाहते। दिखाते हैं उन दोनों चमचों में से एक कह रहा होता है अरे चेन जियोंग तुम क्या कर रहे हो, बॉस को जाने दो। और फिर यहाँ पे हमें दिखाया जाता है उनके बॉस की हालत ख़राब हो रही होती है, मुँह से झाग आ रहा होता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो त्यांगशान है वो सोच रहा होता है आखिर इन बच्चों की प्रॉब्लम क्या है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो उन दोनों चमचों से बोलता है मैं कहाँ पर हूँ। दिखाते हैं वो बताता है हम मैं हम स्कूल में हैं। और फिर दिखाते हैं वो दूस और फिर दिखाते हैं वो आगे पूछता है मैं कौन हूँ। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो दिखाया जाता है जो दूसरा चमचा है वो बताता है यहाँ पर सब लोग तुम्हें पंचिंग बैग चेन जियोंग कहते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जो त्यांगशिया है वो उसके अंडे क्रश कर देता है और फिर उसको छोड़ के वहाँ से जाने लगता है। वो वहीं पे पड़ा रहता है, उसके मुँह से झाग आ रहा होता है और उसके चमचे बोल रहे होते हैं बॉस क्या आप अभी भी जिंदा हो। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं त्यांगशिया नल के पास आ जाता है और अपना मुंह धोते हुए कह रहा होता है मुझसे एकदम सुसु की तरह स्मेल आ रही है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो त्यांगशिया है वो सोच रहा होता है मुझे समझ नहीं आ रहा, मेरे को तो गोली लगी थी और मैं मर गया था, लेकिन मैं यहाँ इन बच्चों के बैच के साथ क्या कर रहा हूँ। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो अपनी आँखें खोलता है और सामने आईने की तरफ देखता है और कहता है अरे ये क्या बकवास है। और फिर इसको हमें दिखाया जाता है जो त्यांगशिया है वो आईने की तरफ घूर घूर के देखने लगता है खुद की शक्ल को और कह रहा होता है अरे मैं एक बच्चे की तरह क्यों दिख रहा हूँ। और फिर यहाँ पर हमें दिखाते हैं त्यांगशिया अपने सिर पे हाथ रख लेता है और कहता है असल में हो क्या रहा है। और फिर यहाँ पे दिखाते हैं वो आगे सोचता है चलो देखते हैं मेरे पास होंगडिंग को कॉल करने के लिए फ़ोन है या नहीं। और फिर इसको दिखाते हैं वो अपने पास है फ़ोन निकालता है और फ़ोन के ऊपर तारीख देख के काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और बोलता है अरे क्या क्या आज ही वो दिन नहीं है जब मैं डील कर रहा था और मुझे गोली लगी थी, मेरा पुनर्जन्म इतनी तेज़ी से कैसे हो सकता है, ये बिल्कुल नहीं हो सकता। जब तक मैं इस तरह का दिखता हूँ, मेरा लुक इस तरह का है, तो कोई भी मेरे बातों पर यकीन ही नहीं करेगा। दिखाते हैं वो दोनों चमचे छुप के Tianxia की तरफ देख रहे होते हैं और आपस में कह रहे होते हैं। एक बंदा कहता है चेन जियोंग के साथ कुछ तो गलत हुआ है, उसमें कुछ तो गड़बड़ है, वो आज बिल्कुल ही एक अलग तरह के पर्सन की तरह ऐड कर रहा है। दूसरा बंदा बोलता है हाँ तुम एकदम सही कह रहे हो, मुझे भी ऐसे लग रहा है कि कुछ गड़बड़ है। और फिर तब यहाँ पे दिखाते हैं इनके बॉस की एंट्री होती है जो कि Tianxia से कहता है तुमको क्या लगता है कि तुम मुझे चोट पहुँचा कर दूर जा सकते हो, बच सकते हो? हैं उसके दोनों चमचे आपस में फुसफुसाना शुरू कर देते हैं। एक बंदा बोल रहा होता है चलो अब तो यहाँ पर एक शो होने वाला है। दूसरा बंदा कह रहा होता है लगता है कि अब बॉस उसे क्रश करने जा रहे हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं उनका बॉस त्याग से कहता है अगर आज हम लोग तुमको अच्छी तरह से पीट नहीं देते तो तुमको ये कैसे पता चलेगा कि ईयर वन क्लास टू के थ्री डीमंस कितने पावरफुल हैं। दिखाते हैं Tianxia उनकी तरफ देखता है और वहाँ से जाने लगता है और कह रहा होता है ये लोग तो बस बेवकूफ़ हैं। और फिर तभी यहाँ पर हमें दिखाते हैं बॉस आगे बढ़ता है और Tianxia के कंधे के ऊपर हाथ रखते हुए कहता है हे तुमको क्या लगता है कि तुम यहाँ से जा सकते हो। दिखाते हैं वो बंदा Tianxia से कहता है मुझे हैरानी है कि तुम्हारी माँ किस तरह की पर्सन है जो तुम जैसे कायर को अपने साथ रख सकती हैं। दिखाते हैं ये सुनने के बाद जो Tianxia है वो उससे कहता है ज़रा फिर से कहना। दिखाते हैं वो हंसते हुए कहता है मैं इसे एक बार क्या सौ बार कह सकता हूँ, मुझे हैरानी है कि तुम्हारी माँ किस तरह के पर्सन है जो तुम जैसे कायर को साथ रखी हुई है। और फिर दिखाते हैं ये सुनने के बाद जो Tianxia है वो उसके शरीर पर एक जोरदार पंच मारता है जिससे वो पीछे की तरफ गिरने लगता है और उसकी हालत ख़राब हो जाती है। दिखाते हैं दोनों चमचे अपने बॉस को संभालते हैं और कहते हैं वो, और एक चमचा कह रहा होता है बॉस आपके मुंह से तो फिर से झाग निकलने लगा। और दूसरा कहता है अरे बॉस क्या आप अभी भी जिंदा हो। और फिर इसके बाद हमें हमें दिखाते हैं एक चमचा खड़ा होता है और Tianxia की तरफ बढ़ता है पंच करने के लिए और बोल रहा होता है क्या तुम मरना चाहते हो। और फिर तभी दिखाते हैं जो Tianxia है वो उसके पेट में एक जोरदार पंच मारता है जिससे वो भी नॉक हो जाता है और ये उसका डबल किल हो जाता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है दूसरा चमचा भी खड़ा हुआ रहता है और वो थोड़ा घबरा रहा होता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो Tianxia से कहता है मेरे पास ज़रा सा भी मत आना, मैं मार्शल आर्ट जानता हूँ। दिखाते हैं ये सुनने के बाद जो Tianxia है वो उसके चेहरे पर एक जोरदार पंच मारता है जिससे उसका ट्रिपल किल भी हो जाता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो दूसरा चमचा है वो अपने चेहरे के ऊपर हाथ रख लेता है और कह रहा होता है उसने मुझे चेहरे पर कैसे मारा। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो Tianxia है वो उन लोगों से बोलता है मुझे उन लोगों से नफरत है जो मेरे परिवार के बारे में बकवास करते हैं। फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं Tianxia आगे बढ़ता है और उस बंदे की कॉलर पकड़ के उसे उठा लेता है उसी बॉस बंदे की। और फिर इसके बाद हमें दिखाता है वो बॉस बंदा काफ़ी घबरा रहा होता है और कह रहा होता है सॉरी मेरी गलती थी ब्रदर जियोंग। दिखाते हैं Tianxia दूसरे चमचे की तरफ देखते हुए कहता है हे अपने कपड़े उतारो। दिखाते हैं ये सुनने के बाद वो दूसरा चमचा घबरा जाता है और कहता है अरे ब्रदर जियोंग तुम क्या करना चाहते हो। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो शायद उसके कपड़े पहन लेता है, उसके साथ कपड़ों का एक्सचेंज कर लेता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो अपने बालों को अच्छे से जमाता है और आईने के सामने जाके खड़ा हो जाता है और मन ही मन कह रहा होता है अब कम से कम मेरा अपरनेस थोड़ा बहुत मेरी पिछली लाइफ की तरह लग रहा है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो कहता है क्या मैंने तुम लोगों को कहा कि तुम लोग जा सकते हो। आते हैं उसके बाद सुन के वो तीनों बंदे घबरा जाते हैं और वहीं पे रुक जाते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं Tianxia उनसे कहता है कुछ ऐसा है जो मुझे समझ में नहीं आ रहा, मुझे बताओ कि इससे पहले असल में क्या हुआ था। दिखाते हैं दूसरा चमचा आगे बढ़ता है और कहता है वाकई में हमें नहीं पता कि क्या हुआ था, जब हम यहाँ अंदर आए तो हमने तुमको ज़मीन पे पड़े हुए पाया। दिखाते हैं पहला चमचा बोलता है हाँ ये एकदम सही कह रहा है। और फिर इसके बाद हम दिखाते हैं दूसरा चमचा आगे बोलता है हमें लगा कि तुम कोई ढोंग कर रहे हो, इसलिए हमने सोचा कि हम तुम्हारे ऊपर सुसु करके तुमको जगा दें। दिखाते हैं उसके बाद सुन के त्यांगशा कहता है क्या लगा इससे चीज़ें आसान हो जाएंगी, अब जबकि तुमने मेरे ऊपर करा है तो मैं भी तुम्हारे ऊपर सुसु करूंगा। दिखाते हैं उसके बाद सुन के जो पहला चमचा है वो कहता है अरे तुम हमें मार सकते हो लेकिन इस तरह से अपमानित नहीं कर सकते। दिखाते हैं दूसरा चमचा और बॉस दोनों साथ में बोलते हैं अगर तुमने ऐसा करा तो हम लोग फाइट करेंगे। दिखाते हैं उनके बात सुन के जो त्यांगशा है वो उनकी तरफ घूर के देखता है और कहता है क्या तुम लोग मरना चाहते हो। दिखाते हैं उसके बाद सुन के वो तीनों लोग घबरा जाते हैं और कुछ नहीं कहते। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जो त्यांगशा है वो हंसता है और कहता है इतना ख़राब भी नहीं है, मैं देख रहा हूँ कि मेरी धमकी के बाद भी तुम लोग यहाँ पर हो, क्या तुम लोग मेरे सर्वेंट बनना चाहते हो। और फिर तभी यहाँ पर हमें दिखाते हैं किसी की एंट्री होती है जो कि चिल्लाते हुए कहता है तुम कमीनो। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो तीनों बंदे उसकी तरफ देखते हैं और कहते हैं अरे ये तो डीन है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो डीन है इन लोगों का वो कहता है क्या तुम लोग यहाँ पर लड़ रहे हो, चलो अभी डीन ऑफिस में चलो। और फिर इसके बाद हमें स्कूल के डीन ऑफिस का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर जो डीन है वो इन लोगों से बोल रहा होता है मुझे बताओ वो कौन था जिसने पहले लड़ाई शुरू की थी, बस मुझे उसका नाम चाहिए और बाकी सब यहाँ से जा सकते हो। दिखाते हैं जो बॉस बंदा है वो बोलता है डीन से पापा ये चेन जियोंग था जिसने ये सब शुरू किया था, उसने लगभग मेरा काट ही दिया था। दिखाते हैं तेंगशिया उसकी तरफ देखता है और कहता है तो यहाँ का डीन इसका पापा है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जो डीन है वो कहता है ठीक है मैंने तुम लोगों को माफ़ करा, तुम लोग वापस क्लास में जा सकते हो। दिखाते हैं दिखाते हैं वो बॉस बंदा अपने चमचों के साथ यहाँ से जाने लगता है और त्यांगशिया से कह रहा होता है स्कूल के बाद तुम यहाँ से जाने की हिम्मत मत करना, मैं तुम्हें आज मार दूंगा। और ऐसा कहते हुए वो वहाँ से चला जाता है और त्यांगशिया उसकी बात सुनने के बाद कुछ नहीं कहता। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो डीन है वो त्यांगशिया से कहता है तुम्हारा नाम चेन जियोंग है और तुम काफ़ी फेमस हो, केमिस्ट्री के अलावा तुम सभी सब्जेक्ट में फेल हो और तुम हर साल की परीक्षा में स्टूडेंट के बीच में टॉप करते हो फर्स्ट रैंकिंग में, पर सबसे पीछे से। और इसके अलावा तुम्हारे भयानक ग्रेड के अलावा अब तुम परेशानी भी खड़ी करने लगे हो और आज तुमने किसी को मारा भी, मुझे तो ऐसा लगता है कि अब तुम और यहाँ पर पढ़ने ही नहीं चाहते। दिखाते हैं त्यांशिया सोच रहा होता है आखिर मैं यहाँ पर कर क्या रहा हूँ, इससे अच्छा तो मुझे बस मर जाना चाहिए था। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो डीन आगे बोलता है डीन होने के तौर पर बुरा बर्ताव करने वाले स्टूडेंट को सज़ा देना ये मेरी जिम्मेदारी है, तो अपने माता पिता को अपने पेरेंट्स को यहाँ पर बुलाओ तुम्हारे एक्सप्लेन फॉर्म के ऊपर साइन करने के लिए। और फिर यह सुनने के बाद जो त्यांशिया है उसे काफ़ी बड़ा झटका लगता है और वो बोलता है क्या, और वो मनी मन कह रहा होता है बस मुझे इतनी सी बात के लिए ये स्कूल से निकालने वाला है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो त्यांशिया है वो उसे बोलता है सॉरी सर, पर क्या आपको लगता नहीं कि ये कुछ ज़्यादा बड़ा मामला नहीं है, तो क्या आप मुझे जाने दे सकते हो, मुझे छोड़ सकते हो इस बार। दिखाते हैं जो डीन है वो उसको ऊपर चिल्लाते हुए कहता है मुझे सर मत कहो, मुझे डीन बुलाओ। दिखाते हैं दिखाते हैं तेंशिया डीन के सामने झुक जाता है और बोलता है हाँ डीन, मैं वही करूँगा जो आप कहोगे। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो तेंशिया है वो डीन ऑफिस के बाहर खड़ा रहता है और सोच रहा होता है मैंने इस बच्चे के शरीर पर कब्जा कर लिया है, मुझे उसके लिए परेशानी नहीं लानी चाहिए, लेकिन मैं अपने पेरेंट्स को कहाँ पर ढूंढूँ। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो अपने मोबाइल में कोई ऐसा नंबर देखता है जिसके ऊपर मोम लिखा रहता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो मोम को फ़ोन कर देता है और उसकी मोम कह रही होती है क्या हुआ जियोंग। दिखाते हैं त्यांशिया उनसे बोलता है क्या आज आप स्कूल आ सकती हो। उसकी मोम बोलती है क्या बात हो गई, मैं अभी आ रही हूँ। और फिर इसके बाद हमें एक घंटे बाद का सीन दिखाया जाता है। चैन की मोम डीन के ऑफिस में आ चुकी रहती हैं और बोलती हैं हेलो सर, मैं चैन जियोंग की मोम हूँ। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जो डीन है वो उनकी तरफ देख के फिदा सा हो जाता है उनके ऊपर, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर दिखाई दे रही होती हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं जो डीन है वो उनका welcome करता है और बोलता है मैं इस स्कूल का डीन हूँ और आप मुझे सर डियोन बुला सकती हो। दिखाते हैं डीन एक्साइटेड हो जाता है और चैन की मदर से बोलता है चलो मैं आपको एक बार पूरा स्कूल दिखा लेता हूँ, विजिट करा देता हूँ। दिखाते हैं उसकी मॉम बोलती है इस ओके, इसकी कोई ज़रूरत नहीं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो तेन जियोंग है वो उसकी तरफ देख रहा होता है और बोल रहा होता है आखिर अब इस बंदे को क्या हुआ। और वो चैन की मोम की तरफ देखते हुए सोच रहा होता है तो ये चैन जियोंग की मदर हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो चैन की मोम है वो डीन से बोलती हैं क्या मैं जान सकती हूँ कि आपने मुझे स्कूल क्यों बुलाया है सर। दिखाते हैं डीन टैंग श्यांग को अपने पास बुला के ऐसे उसे लगा लेता है अपने पास और कहता है, हंसते हुए कहता है ज़्यादा कुछ नहीं, बस आपके बेटे ने कुछ स्टूडेंट्स के साथ झगड़ा कर लिया और उन्हें पीटा। दिखाते हैं जो ट्यांगशान है वो वो डीन की तरफ देखते हुए सोचा होता है आखिर इसका एटीट्यूड इतनी जल्दी कैसे बदल गया। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है ये बात सुनने के बाद जो चैन की मदर है वो काफ़ी ज़्यादा शौक होती हैं और बोलती हैं क्या सच में। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो चैन को गले से लगा लेती हैं और बोलती है मेरे बेटे ने किसी को मारा खुद पिटने के बजाय, क्या मैं एकदम सही सुन रही हूँ। दिखाते हैं उसकी मोम का ये रवैया देख के जो प्रिंसिपल है उसे काफ़ी गुस्सा आ रहा होता है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो उसके मोम है वो चैन से कह रही होती है आखिरकार तुम खुद को प्रोटेक्ट करना सीख गए, तुम खुद को प्रोटेक्ट करने लगे हो। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो उससे बोलती हैं क्या तुम्हें कहीं चोट लगी। दिखा दिखाते हैं डीन चिल्लाते हुए कहता है बस बहुत हुआ, ज़रा अपने बेटे से पूछो कि उसने क्या किया, उसने मेरे बेटे का लगभग काट ही दिया था, मैंने तुम्हें यहाँ उसे इस स्कूल से निकलवाने के लिए बुलाया था। दिखाते हैं ये सुनने के बाद जो मोम है चैन की वो डीन की तरफ घूर के देखती हैं और वो भी छिटक जाती हैं और उससे कहती हैं तो आप उसे इसलिए निकाल रहे हो क्योंकि उसने आपके बेटे को मारा, मेरे बेटे को हर हफ्ते कोई बड़ी चोट लग जाती है, उसे हर दिन कोई ना कोई पीट देता है, तब आप कहाँ रहते हो। हाँ आपने उनमें से किसी को नहीं निकाला स्कूल से जिस जिसने भी मेरे बेटे को पीटा है। ये सुनने के बाद दिखाते जो डीन है वो कहता है मैंने तो किसी को भी आपके बेटे को पीटते हुए नहीं देखा, लेकिन मैंने आज आपके बेटे को किसी को मारते हुए ज़रूर देखा है और मैंने उसे नंगे हाथों पकड़ा है। और आपके बेटे से इसी तरह के भयानक बिहेव की उम्मीद की जा सकती है क्योंकि उसके पेरेंट्स ही ख़राब हैं। दिखाते हैं त्यांगशिया सोच रहा होता है तो ऐसा लगता है कि इस टाइम पर चैन जियोंग सफरिंग में है। दिखाते हैं डीन कह रहा होता है मैं यहाँ का डीन हूँ, तो ये मेरी जिम्मेदारी है कि हम चैन जियोंग जैसे भयानक लोगों को इस स्कूल से दूर रखें। तभी यहाँ पर हमें दिखाते हैं जो त्यांगशिया है त्यांगशिया है वो कहता है हे सर। दिखाते हैं ये सुनने के बाद डीन कहता है मैंने कहा ना मुझे सर मत कहो, मुझे डीन बुलाओ। दिखाते हैं त्यांगशिया डीन के पास बढ़ रहा होता है और उसके हाथ में एक मोटी सी किताब रहती है और ये देख के जो डीन है वो घबरा जाता है और त्यांगशिया से कहता है हे तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो। दिखाते हैं त्यांगशिया मुस्कुराते हुए कहता है मैं किसी को मारना चाहता हूँ। उसकी बात सुन के जो डीन है वो थोड़ा घबरा जाता है और कहता है क्या तुम मुझे यानी कि डीन को मारने की कोशिश कर रहे हो। दिखाते हैं उसकी बात सुन के त्यांगशिया कहता है मेरे इतनी हिम्मत कहाँ, मैं तो इसकी वजह खुद को हिट करने वाला हूँ। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो किताब से खुद के सिर पर बहुत ज़ोर से मारता है और ये देख के चैन की मोम और डीन दोनों बहुत ज़्यादा शौक होते हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो त्यांगशिया है वो खुद का सर पकड़ लेता है और कह रहा होता है ओ चोट लग गई। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो डीन से कहता है हो नो, अगर मैं अपने पूरे चेहरे पर खून के साथ ऑफिस से बाहर निकलता हूँ तो मुझे लगता है कि आपको स्कूल से निकाल दिया जाएगा। उसके बाद सुन के डीन बोलता है क्या तुम मुझे ब्लैकमेल कर रहे हो। त्यांशिया कहता है नहीं मैं तो बस सजेस्ट कर रहा हूँ। और फिर यहाँ पे हमें चैन की मॉम को दिखाया जाता है जो कि त्यांशिया की तरफ काफ़ी ज़्यादा हैरानी से देख रही होती हैं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो त्यांशिया है वो डीन से कहता है और डीन अगर मैं अपने आप को थोड़ा और मारता हूँ तो कुछ ही टाइम में ब्लीडिंग होना शुरू हो जाएगी। दिखाते हैं उसके बाद सुन के जो डीन है वो घबरा जाता है और बोलता है ठीक है ठीक है अब बस करो, मेरे लिए और परेशानी पैदा करना बंद करो। दिखाते हैं त्यांशिया मुड़ने लगता है और ऑफिस से बाहर जाने लगता है और डीन से कहता है thanks, अब मैं अपनी क्लास में जा रहा हूँ। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है तो डीन है वो कुछ नहीं कहता और त्यांशिया के वहाँ से जाने के बाद बस वो गुस्से से नाम लेता है चैन जियोंग। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है त्यांशिया चैन की मोम के साथ चलते हुए जा रहा होता है और जो चैन की मोम है वो त्यांशिया से बोलती हैं क्या कुछ है जो तुम मुझे बताना चाहोगे चियोंग। दिखाते हैं चैन कहता है नहीं कुछ नहीं। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है जो त्यांशिया है वो सोच रहा होता है ये सिचुएशन काफ़ी ऑकवर्ड है, मैं नहीं जानता कि मैं क्या कहूँ। जब से मैं छोटा था मैंने कभी भी किसी को मोम नहीं कहा और मैं उन्हें नहीं बता सकता कि मैं उनका बेटा नहीं। और फिर वो आगे सोचता है बस मुझे यहाँ से तेज़ी से जाना है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो वहाँ से भागने लगता है और कह रहा होता है मैं क्लास में जा रहा हूँ और पीछे से चैन की मोमो से आवाज़ दे रही होती हैं और फिर वो कहते हैं ये लड़का भी ना। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो क्लासेस को ढूंढने लगता है अपनी और फिर एक क्लास के पास आके खड़ा होता है और बोलता है अरे हाँ मुझे याद आया, उन तीन लोगों ने कहा था कि मैं इसी क्लास में हूँ। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो जैसे क्लास के अंदर एंटर करता है ना सब लोग उसी की तरफ देखने लगते हैं घूर घूर के। और ये देखे जो और ये देखे जो त्यांशिया है वो सोचा होता है क्या शत्रुतापूर्ण वातावरण है, वैसे मेरी सीट कहाँ पर है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो सब लोग से पूछता है हे क्या कोई मुझे बता सकता है कि मेरी सीट कहाँ पर है। उसके बाद सुन के दिखाते हैं बच्चे हंसने लगते हैं और कहते हैं अरे इस बंदे के सिर को तो इतनी बुरी तरह से पीटा गया है कि अब वो ये भी नहीं जानता कि वो कहाँ पर बैठता है। तभी यहाँ पर हमें दिखाते हैं कोई क्या कहते हैं तेंगशिया को आवाज़ देता है चेन चियोंग करके और खड़े और वो दिखाते हैं वो बंदी खड़ी होकर अपना हाथ दिखाते हुए कहती है तुम्हारी सीट यहाँ पर है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो अपनी सीट के पास जाता है और उसको देख के कहता है तो क्या ये बुलिंग है। और फिर इसके बाद हमें दिखाते हैं वो देखता है उसकी सीट पर किसने लिखा होता है ये पंचिंग बैग की स्पेशल सीट है। ये देख के वो कहता है ये कितना अनोइंग है। और फिर इसके बाद हमें दिखाया जाता है वो अपनी बेंच को लात मार के उड़ा देता है और क्लास के बंदों से बोलता है क्या कोई मुझे बता सकता है कि ये किसने किया है। दिखाते हैं वो लड़की भी तेंगशिया की तरफ देख रही होती है और कुछ नहीं कहती। और फिर इसके बाद हमें यहाँ पे दिखाया जाता है कुछ बंदे होते हैं जो तेंगशिया को बताते हैं ये झाओ लोंग और दूसरी क्लास के अदर बच्चों ने किया है, बस इसे छोड़ दो, जाने दो, वो डीन का बेटा है। दिखाते हैं उनकी बात सुन के जो त्यांगशिया है वो सोचता है तो वो लोग फिर से अब जबकि वो लोग मेरे साथ खिलवाड़ कर ही रहे हैं तो मुझे भी उनका फेवर वापस करना होगा। और यहीं पे अपन का फर्स्ट एपिसोड एंड हो जाता है। अगर एपिसोड आपको अच्छा लगा हो तो नीचे comment बॉक्स में ज़रूर बताना कि मैं इसे कंटिन्यू करूँ इस सीरीज़ को या नहीं। और जब तक के लिए टू बी कंटिन्यूड।